Hello students, welcome back to Tayari Online. मैं हूं सुधा। आज की वीडियो में हम Manaviya Karuna ke Divya Chamak पाठ का सार समझेंगे। यह लिया गया है कक्षा 10 के Hindi पाठ्य पुस्तक Kshitij भाग 2 के अध्याय 13 से। इसके लेखक हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी और यह इनके द्वारा लिखित एक संस्मरण है। संस्मरण कहने का अर्थ है बच्चों स्मृति पर आधारित रचना। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि बोर्ड एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए देर न करते हुए Manaviya Karuna ke Divya Chamak भाग 2 को पढ़ते हैं। पहले वीडियो में हमने उनके बारे में जाना, उनके परिवार के बारे में जाना। चलिए आगे देखते हैं और क्या-क्या है इस अध्याय में। अब देखिए लेखक उनसे कुछ बातें पूछ रहे हैं। आपको अपने देश की याद आती है? फादर कहते हैं मेरा देश तो अब भारत है, मैं जन्मभूमि की पूछ रहा हूँ। लेखक कहते हैं मैं आपकी जन्मभूमि की पूछ रहा हूँ, जहाँ आपने जन्म लिया, क्या वहाँ की याद आपको आती है? वह कहते हैं हाँ आती है, बहुत सुंदर है मेरी जन्मभूमि। रेम्स चैपल। रेम्स चैपल कहाँ है बच्चों? तो देखिए रेम्स चैपल है यूरोप बेल्जियम में। यहाँ मैं लिख देती हूँ ताकि ये आपको याद रहे कहाँ है ये, तो ये है बेल्जियम में। घर में किसी की याद? कहते हैं हाँ आती है, माँ की याद, बहुत याद आती है माँ की। माँ कैसी होती है? बहुत अच्छी होती है, उनसे हम अपना सभी सुख दुख बांट लेते हैं। जब कभी दुखी होते हैं तो उनकी गोद में सर रख करके सो लेते हैं। तो उन्हें किसकी याद आती है? अपनी माँ की याद आती है। फिर अक्सर माँ की स्मृति में डूब जाते हैं। और लेखक कहते हैं कि वह किसकी स्मृतियों में डूब जाते हैं? तो अपनी माँ की स्मृतियों में डूबे रहते हैं, उनकी यादों में वह खोए रहते हैं। उनकी माँ की चिट्ठियाँ अक्सर उनके पास आती थी। अपने अभिन्न मित्र डॉक्टर रघुवंश को वह उन चिट्ठियों को दिखाते थे। पिता और भाइयों के लिए बहुत लगाव मन में नहीं था। पिता व्यवसायी थे, एक भाई वहीं पादरी हो गया और एक भाई काम करता है, उसका अपना परिवार है। बहन सख्त और जिद्दी थी, बहुत देर से उसने शादी की। फादर को एकाध बार उसकी शादी की चिंता व्यक्त करते उन दिनों देखा था। भारत में बस जाने के बाद 2 या 3 बार अपने परिवार से मिलने फादर बेल्जियम गए थे। तो यहाँ लेखक उनके परिवार के बारे में बता रहे हैं कि उनके पिता क्या थे, एक व्यवसायी थे। उनका एक भाई पादरी हो गया और दूसरा भाई जो है वह काम करता था, उसका एक परिवार था। बहन का स्वभाव कैसा था? वह बहुत ही सख्त और जिद्दी स्वभाव की थी। फादर कभी-कभार अपने शहर बेल्जियम जाया करते थे। लेकिन मैं तो सन्यासी हूँ, आप सब छोड़कर क्यों चले आए? प्रभु की इच्छा थी।
अब देखिए, लेखक कहते हैं कि आप सब कुछ छोड़ कर के क्यों चले आए? आपका घर इतना भरा पूरा था, सब कुछ था आपके पास, फिर आपने उन सारी चीज़ों को क्यों छोड़ा, क्यों चले आए? तो फादर कहते हैं कि प्रभु की इच्छा थी, इसीलिए मैं आया। वह बालकों की सी सरलता से मुस्कुराकर कहते हैं, माँ ने बचपन में ही घोषित कर दिया कि लड़का हाथ से गया, यानी लड़का अब हाथ से गया, अब वो वही करेगा जो उसकी इच्छा होगी। और सचमुच इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष की पढ़ाई छोड़ फादर बुल्के संन्यासी होने जब धर्मगुरु के पास गए और कहा कि मैं सन्यास लेना चाहता हूँ, तथा एक शर्त रखी। और वह शर्त क्या थी? तो देखिए, वह शर्त थी कि मैं भारत जाऊंगा। वह संन्यासी बनना चाहते थे और उनकी एकमात्र शर्त थी कि वह भारत जाना चाहते हैं। भारत जाने की बात क्यों उठी, नहीं जानता, बस मन में था। लेखक कहते हैं कि आप संन्यासी बनना चाहते हैं तो आप बेल्जियम में रहकर भी संन्यासी बन सकते थे, फिर आपके मन में भारत आने की इच्छा क्यों उठी? तो फादर कहते हैं कि यह मैं नहीं जानता। उनकी शर्त मान ली गई और वह भारत आ गए। पहले वे सीजेड संघ में दो साल पादरियों के बीच धर्माचार की पढ़ाई की, फिर नौ से दस वर्ष दार्जिलिंग में पढ़ते रहे। कलकत्ता, जिसे अभी हम कोलकाता कहते हैं, से उन्होंने बीए किया और फिर इलाहाबाद से एमए। उन दिनों डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा हिंदी विभाग के अध्यक्ष थे। अब यहाँ देखिए, फादर कामिल ने कलकत्ता से बीए की और इलाहाबाद से एमए की डिग्री हासिल की। उस समय हिंदी विभाग के अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय हिंदी विभाग के अध्यक्ष थे धीरेन्द्र वर्मा। शोध प्रबंधन प्रयाग विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में रहकर 1950 में पूरा किया रामकथा उत्पत्ति और विकास। कामिल बुल्के ने किस पर शोध किया? तो उन्होंने शोध किया रामकथा उत्पत्ति और विकास। ये रचना जो है वह फादर कामिल बुल्के के द्वारा लिखित है और यह कब लिखी गई? तो 1950 में। परिमल में उसके अध्याय पढ़े गए थे। किसके अध्याय? तो रामकथा के अध्याय। और परिमल जो है वह सूर्यकांत त्रिपाठी जी की रचना है। फादर ने मातरलिंग के प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का रूपांतरण भी किया है। किस नाम से उसका रूपांतरण किया उन्होंने? तो देखिए, नील पक्षी के नाम से उन्होंने ब्लू बर्ड का रूपांतरण किया। बाद में वह सेंट जेवियर्स college रांची में हिंदी तथा संस्कृत विभाग के विभागाध्यक्ष हो गए और यहीं उन्होंने अपना प्रसिद्ध अंग्रेजी हिंदी कोश तैयार किया। अभी भी फादर कामिल बुल्के का लिखा हुआ अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश मिलता है और यह अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश उन्हीं के द्वारा लिखा गया है और वो बहुत ही अच्छी बुक है। बाइबल का अनुवाद भी उन्होंने किया और वहीं बीमार पड़े। बीमार पड़ने के बाद वह पटना आए।
उसके बाद दिल्ली आए और चले गए। सैंतालीस वर्ष देश में रहकर और तिहत्तर वर्ष की ज़िंदगी जीकर उन्होंने इस संसार को छोड़ दिया। फादर बुल्के संकल्प से संन्यासी थे। कभी कभी लगता है वह मन से संन्यासी नहीं थे। रिश्ता बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे। दसियों साल बाद मिलने के बाद भी उसकी गंध महसूस होती थी। वह जब भी दिल्ली आते ज़रूर मिलते, खोज कर, समय निकाल कर, गर्मी, सर्दी, बरसात झेल कर मिलते, चाहे दो मिनट के लिए ही सही। अब यहाँ कह रहे हैं लेखक कि फादर कामिल बुल्के क्या थे? एक संन्यासी थे, लेकिन उन्हें देख कर के ऐसा लगता था जैसे उनके अंदर संन्यासी का कोई गुण ही ना हो। वह एक बार जिससे रिश्ता निभाते थे, वह एक बार जिससे रिश्ता बनाते थे, वह जीवन पर्यंत वह उस रिश्ते को बनाए रखते थे। और जब कभी वह दिल्ली आते तो लेखक से अवश्य मिलते, चाहे कुछ मिनटों के लिए ही सही। और लेखक कहते हैं कि यह कौन संन्यासी करता है, क्योंकि लेखक का यह मानना है कि सन्यासियों के पास कहाँ संसारिक लोगों के लिए टाइम है। उनकी चिंता हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखने की थी। हर मंच से इसकी तकलीफ बयां करते, इसके लिए अकाट्य तर्क देते। कामिल बुल्के दूसरे देश के थे, फिर भी वह चाहते थे कि भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी बने। लेकिन हमारे देश के लोग जो भारतीय होते हुए भी वह हिंदी को इतना महत्व नहीं देते थे। और इसी बात की तकलीफ जो है वह कामिल बुल्के के हर भाषण में झलकता था। बस इसी एक सवाल पर उन्हें झुंझलाते देखा और हिंदी वालों द्वारा हिंदी की उपेक्षा पर दुख करते हुए पाया। तो बच्चों, जो लोग भारतवासी थे, जो हिंदी बोलते थे, जिनकी मातृभाषा ही हिंदी थी, वही लोग क्या करते थे? हिंदी भाषा की उपेक्षा करते थे। जबकि हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में कोई भिन्नता नहीं है। इसीलिए हमें कभी भी अपनी मातृभाषा की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। घर परिवार के बारे में, निजी दुख तकलीफ के बारे में पूछना उनका स्वभाव था और बड़े से बड़े दुख में उनके मुख से सांत्वना के जादू भरे दो शब्द सुनना एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्या से जगमगाती है। और देखिए, यह संन्यासी ऐसे थे कि जब भी किसी से मिलते तो उसके दुख तकलीफ, मतलब उसके बारे में सारी बातें उससे पूछते। जैसे हम किसी से मिलते हैं तो हम पूछते हैं ना, घर परिवार में सब कैसा है, तुम कैसे हो, सब कुछ कैसा चल रहा है। तो इसी प्रकार के वह संन्यासी थे कि जब भी किसी से मिलते थे तो उनसे सारी बातें वह पूछा करते थे और बड़े से बड़े दुख में भी उनके मुख से सांत्वना के जादू भरे दो शब्द सुनना एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्या से जगमगाती हो।
यानी उनकी बातों को सुन करके मन कैसा हो जाता? बिल्कुल शांत चित्त, सारे दुख तकलीफ सभी मिट जाते। हर मौत दिखाती है जीवन को नई राह। मुझे अपनी पत्नी और पुत्र की मृत्यु याद आ रही है और फादर के शब्दों से झरती विरल शांति भी। अब यहाँ लेखक कह रहे हैं कि हर मौत क्या दिखाती है? जीवन की नई राह दिखाती है। जब उनकी पत्नी और पुत्र दोनों की मृत्यु हो जाती है तब वह बिल्कुल अकेले हो जाते हैं और इस अकेले में उन्हें किन की बातें विरल शांति पहुंचाती है? तो फादर कामिल बुल्के की। आज वह नहीं है। कौन नहीं है बच्चों? फादर कामिल बुल्के। दिल्ली में बीमार रहे और पता नहीं चला। लेखक कह रहे हैं कि वह बीमार थे, दिल्ली में ही थे, लेकिन मुझे पता ही नहीं चला। बाहें खोलकर इस बार उन्होंने गले नहीं लगाया। जब देखा तब वे बाहें दोनों हाथों की सूजी उंगलियों को उलझाए ताबूत में जिस्म पर पड़ी थी। जो शांति बरसाती थी वह चेहरे पर थीर थी। वह चेहरे पर कैसी लग रही थी? बिल्कुल स्थिर। तरलता जम गई थी। वह 18 अगस्त 1982 की सुबह 10 बजे का समय था। दिल्ली में कश्मीरी गेट से निकलकर कब्रगाह में उनका ताबूत एक छोटी सी नीली गाड़ी में से उतारा गया। कुछ पादरी रघुवंश जी का बेटा और उनके परिजन राजेश्वर सिंह उसे उतार रहे थे। फिर उसे उठाकर एक लंबी संकरी उदास पेड़ों की घनी छांव वाली सड़क से कब्रगाह के आखिरी छोर तक ले जाया गया, जहां धरती की गोद में सुलाने के लिए कब्र अवाक मुंह खोले लेटी थी। ऊपर करील की घनी छां थी और चारों ओर कब्रें और तेज धूप की वृत्त। जैनेन्द्र कुमार, विजेंद्र स्नातक, अजीत कुमार, डॉक्टर निर्मला जैन और मसीही समुदाय के लोग, पादरीगण, उनके बीच में गैरिक वसन पहने इलाहाबाद के प्रसिद्ध विज्ञान शिक्षक डॉक्टर सत्यप्रकाश और डॉक्टर रघुवंश भी, जो अकेले उस संकरी सड़क की ठंडी उदासी में बहुत पहले से खामोश दुख की कहीं अपरिचित आहटों से दबे हुए थे, सिमट आए थे कब्र के चारों तरफ। फादर की देह पहले कब्र के ऊपर लिटाई गई। मसीही विद्या से अंतिम संस्कार शुरू हुआ। रांची के फादर पास्कल तोयना के द्वारा उन्होंने हिंदी में मसीही विद्या से प्रार्थना की। फिर सेंट जेवियर्स के रेक्टर फादर पास्कल ने उनके जीवन और कर्म पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा, फादर बुल्के धरती में जा रहे हैं।
इस धरती से ऐसे रत्न और पैदा हों। डॉक्टर सत्यप्रकाश ने भी अपनी श्रद्धांजलि में उनके अनुकरणीय जीवन को नमन किया। फिर देह कब्र में उतार दी गई। लेखक यहाँ बता रहे हैं कि फादर कामिल बोलके दिल्ली में बीमार थे, लेकिन उन्हें पता नहीं चला। आज वह नहीं रहे। जब वह उन्हें देखने गए, उनके चेहरे को देख कर के ऐसा लगता था जो शांति बरसती थी, वह चेहरा क्या हो गया है? स्थिर हो गया है, बिल्कुल शांत हो गया है। तरलता जम गई है। तरलता कहने का अर्थ है बच्चों, पानी जब बर्फ बन जाता है तो जब तरलता रहता है उसमें हलचल होती रहती है, जब वह जम जाता है तो वह स्थिर हो जाता है। तो यहाँ पर वह यही कह रहे हैं कि कैसे हो गए थे? स्थिर से हो गए थे, शांत से हो गए थे। उनकी मृत्यु 18 अगस्त 1982 की सुबह 10 बजे के समय हुआ था और उन्हें दिल्ली के कश्मीरी गेट के निकलसन कब्रगाह में ले जाया गया। उसके बाद सभी क्रियाक्रम किया गया, जिसमें बहुत सारे लोग शामिल थे। क्रियाक्रम के दौरान वहाँ जो पादरी मौजूद थे, फादर पास्कल, उन्होंने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की और उन्होंने कहा, फादर बुल्के धरती में जा रहे हैं, इस धरती से ऐसे रत्न और पैदा हों। कैसे रत्न? तो फादर कामिल बुल्के जैसे रत्न, जो इस संसार से कुछ नहीं चाहते, उन्होंने इस संसार को दिया ही है, कुछ लिया नहीं। तो ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जो स्वयं के लिए ना सोच करके दूसरों के लिए सोचते हैं। मैं नहीं जानता इस सन्यासी ने कभी सोचा था या नहीं कि उसकी मृत्यु पर कोई रोएगा, लेकिन उस क्षण रोने वालों की कमी नहीं थी। नम आँखों को गिनना स्याही फैलाना है। अब यहाँ देखिए, उन्होंने एक कहावत कही है कि नम आँखों को गिनना स्याही फैलाने जैसा था। कहते हैं कि फादर कामिल बुल्के ने कभी नहीं सोचा था कि जब उनकी मृत्यु होगी तो शायद इतने सारे लोग होंगे जो उन्हें याद करेंगे। इस तरह हमारे बीच से वह चला गया, जो हम में से सबसे अधिक छायादार फल फूल गंध से भरा और सबसे अलग सबका होकर सबसे ऊंचाई पर Manaviya Karuna की दिव्य चमक में लहलहाता खड़ा था, जिसकी स्मृति हम सबके मन में जो उनके निकट थे किसी यज्ञ की पवित्र आग की आंच की तरह आजीवन बनी रहेगी। मैं उस पवित्र ज्योति की याद में श्रद्धानत हूँ। और लेखक क्या कहते हैं कि वो कैसे थे? तो वे हम सब के बीच में Manaviya Karuna की दिव्य चमक से लहलहाते खड़े थे।
यहाँ पे Manaviya Karuna ke Divya Chamak क्यों कहा लेखक ने उन्हें? क्योंकि वह इस संसार में सभी से प्रेम करते थे, सभी के लिए अच्छा सोचते थे और सभी के लिए अच्छा करते थे, और इसीलिए लेखक ने उन्हें छायादार फल फूल गंध से भरा कहा है। अब देखिए, एक छायादार पेड़ जब हम लगाते हैं तो क्या वो हमसे कुछ माँगता है? नहीं, वह हमें छाया भी प्रदान करता है और साथ में हमें फल फूल भी देता है। हमसे किसी चीज़ की अपेक्षा नहीं रखता, बल्कि वह हमें देता ही देता है। तो यहाँ पर फादर कामिल बुल्के जो हैं वह इसी प्रकार से हैं, हमारे लिए एक छायादार फल फूल गंध से भरे, सबसे अलग, सबका होकर सबसे ऊंचाई पर Manaviya Karuna के Divya Chamak थे। तो बच्चों, Manaviya Karuna ke Divya Chamak यह कहानी यहीं समाप्त होती है। यह कहानी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएँ। अगर इस कहानी से संबंधित कोई भी प्रश्न या सुझाव आपके पास है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिख करके भेजें। हम आपके प्रश्नों और सुझावों का जवाब आपको अवश्य देंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उन्हें भी Manaviya Karuna ke Divya Chamak पाठ सार को समझने में आसानी हो। तो मिलते हैं इस अध्याय के प्रश्न अभ्यास के साथ। आप सभी का धन्यवाद।